Friend, welcome to my YouTube channel beauty design में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आपके फेस पे दाग धब्बे छाइयाँ हैं, आप इससे बहुत परेशान हैं। महंगे महंगे आपने प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया फिर भी आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिला। तो आज हम आपको जो पैक बताने जा रहे हैं, यदि आप इस पैक का इस्तेमाल करते हैं तो मात्र एक ही हफ्ते में आपके फेस से दाग धब्बे छाइयाँ बड़े ही आसानी से दूर हो जाएंगे। तो आपको किस तरह से इसका इस्तेमाल करना है। नींबू आपके फेस को गोरा बनाता है, दाग धब्बे छाइयों को दूर करता है। नींबू को कभी-कभी कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट अपने फेस पे इसे रगड़ना शुरू कर देते हैं। तो आपको यह गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। किस तरह से आपको अपने फेस पे नींबू का इस्तेमाल करना है। आप अपने चेहरे के दाग धब्बों को हटाने के लिए नींबू के रस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जाने चेहरे पे नींबू लगाने के क्या फ़ायदे होते हैं और किस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि दाग धब्बे दूर हो जाएं। सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है नींबू। इसके साथ ही नींबू का उपयोग स्किन, बालों की समस्या को दूर करने के लिए भी किया जाता है। कई कॉस्मेटिक कंपनियां भी स्किन और हेयर के प्रोडक्ट में नींबू का उपयोग करते हैं। दरअसल नींबू में विटामिन सी और सिट्रिक एसिड होता है। नींबू में मौजूद ये तत्व स्किन की समस्याओं को दूर करते हैं, दूर करने में मदद करते हैं और बेदाग करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप अपने फेस पे नींबू का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके फेस के दाग धब्बे, छाइयाँ और बालों की समस्याएं दूर हो जाएंगी। अब आपको करना क्या है, नींबू और चावल का आटा लेना है और उसे एक पैक बनाना है। यहाँ पे आपको लेना है एक चम्मच चावल का आटा ले लें, उसमें नींबू का रस और आधा चम्मच गुलाब जल मिलाएं। अब इस पेस्ट को तैयार करें और अपने पूरे फेस पे इसे लगाएं। 15 से 20 मिनट तक आप अपने चेहरे पे लगे रहने दीजिएगा। उसके बाद आप ताज़े पानी से अपने फेस को साफ कर लीजिएगा। इसे आपको हफ्ते में एक बार लगाना है, इस बात का आप विशेष ध्यान दें। स्किन लाइटिंग का काम आपका चावल का आटा करता है। दूसरा उपाय है फ्रेंड्स, नींबू और शुगर का। आप अपने चेहरे पे नींबू में शुगर मिलाकर भी लगा सकते हैं। पैक को बनाना कैसे है, इसके लिए आपको लेना है एक चम्मच चीनी ले लें, इसमें आपको मिलाना है एक चम्मच एलोवेरा और कुछ नींबू का रस मिला लेना है। अब इसे मिक्स कर लें, मिक्स करके एक पैक तैयार कर लें। उसके बाद आप हल्के हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से आप अपने पूरे फेस पे इसका स्क्रब करें। 2 से 3 मिनट तक आपको स्क्रब करना है। उसके बाद आप ताज़े पानी से इसे साफ कर लीजिएगा, धो लीजिएगा। हफ्ते में आप स्क्रब अपने फेस पे 2 से 3 बार ज़रूर करें, इससे आपके फेस पे ग्लो आएगा, दाग धब्बे छाइयाँ दूर होंगी। चीनी बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करता है, नींबू आपके दाग धब्बे छाइयों को दूर करता है। आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हम सबसे पहले आप।